Hello friends, welcome to Indian GS. तो फ्रेंड्स, वीकली current affairs में आज हम लोग 26 मार्च से लेकर 2 अप्रैल 2023 तक के जितने भी current affairs बन सकते हैं उन सभी चीज़ों को आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और जो लोग indian_gs में नए हैं, जो लोग Subscribe नहीं किए हुए हैं वो Subscribe कर लें, और जिन्हें पीडीएफ की ज़रूरत है वो Telegram link को ज्वाइन करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। तो चलिए जानते हैं क्या-क्या current affairs में आए हुए हैं। फर्स्ट है असम के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार। ये तो ये किसको दिया गया असम का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार? ये दिया गया डॉक्टर तपन सैकिया जी को दिया गया ये असम का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार। अब ये असम के राज्यपाल जिनका नाम है गुलाब चंद कटारिया, इनके द्वारा ये पुरस्कार इनको प्रदान किया गया है। अब ये कौन है डॉक्टर तपन सैकिया? ये एक प्रसिद्ध ऑन्कोलॉजिस्ट हैं और ये कैंसर के देखभाल में इनके योगदान के लिए ये पुरस्कार इनको दिया जा रहा है। अब नेक्स्ट जानते हैं असम के बारे में जान लेते हैं। तो असम एक पूर्वोत्तर भारत का एक राज्य है, that means north east इलाके का ये एक राज्य है। और इसमें उमानंद मंदिर जो कि ब्रह्मपुत्र नदी के मयूर द्वीप पर ये सिचुएटेड है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और नेक्स्ट है असमिया और बोरो असम की आधिकारिक भाषाएँ हैं। यहाँ की जो यहाँ की भाषाएँ बोली जाती है वो है असमिया और बोरो। नेक्स्ट इसकी राजधानी है दिसपुर और असम के मुख्यमंत्री है हिमंत बिस्वा शर्मा। और आधिकारिक पक्षी जो है वहाँ के असम की ये है सफ़ेद पंख वाला काठ बतख, ये असम की आधिकारिक पक्षी है, that means official bird जिसको बोल सकते हैं। और नेक्स्ट है आधिकारिक पशु, तो ये क्या है? ये भारतीय गेंडा है असम का आधिकारिक पशु। और असम राज्य का गठन किया गया था ये 26 जनवरी 1950 में ये असम ये राज्य बना था। तो ये रहा इतना असम से रिलेटेड इम्पोर्टेंट फैक्ट्स। अब नेक्स्ट जानते हैं उत्तर कोरिया से रिलेटेड है। तो ये उत्तर कोरिया ये काफ़ी ज़्यादा ये मिसाइलों का परीक्षण करते रहता है, इसी से ये काफ़ी नाम में रहता है इसका। ये तो इस बार का न्यूज़ में क्यों है, तो ये उत्तर कोरिया ने किया पानी के भीतर परमाणु सक्षम हमला करने वाला ये ड्रोन का परीक्षण ये उत्तर कोरिया के द्वारा किया गया है। तो अब उत्तर कोरिया को जान लेते हैं कि ये कहाँ पर सिचुएटेड है, इसके सर्वोच्च नेता कौन है, मतलब राष्ट्रपति वगैरह क्या है। हालांकि वहाँ पर कोई डेमोक्रेसी नहीं है, वहाँ पर एक डिक्टेटर चल रहा है जिसके जो डिक्टेटर हैं ये हैं किम जोंग उन हैं। तो अब जान लेते हैं चीन, रूस और दक्षिण कोरिया के साथ ये उत्तर कोरिया का सीमा मतलब बॉर्डर ये शेयर किया जाता है, मतलब करता है। ये टोटल तीन कंट्री हैं, एक है चीन, दूसरा रूस और तीसरा दक्षिण कोरिया।
अब 1910 में कोरिया पर जापान के साम्राज्य द्वारा कब्जा कर लिया गया था। ये 1910 में किया गया था, जापान के द्वारा कब्जा कर लिया गया था। और 1945 में कोरिया को अड़तीसवें समांतर रेखा के साथ दो क्षेत्रों में विभाजित कर दिया गया था। मतलब उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को अलग करने वाली लाइन को क्या कहते हैं, ये है अड़तीसवां पैरेलल लाइन या फिर समांतर रेखा जिसको बोल सकते हैं। और इसके सर्वोच्च नेता हैं किम जोंग उन और इसकी राजधानी जो है ये प्योंगयांग है इसकी राजधानी। और यहाँ की टोटल जनसंख्या जो है ये है 2.6 करोड़ टोटल जनसंख्या है। तो ये उत्तर कोरिया से रिलेटेड। और ये न्यूज़ में क्यों था, क्योंकि ये एक परीक्षण किया है जो ड्रोन है जो कि पानी से ले पानी के भीतर से ये हमला कर सकता है। अब नेक्स्ट जानते हैं अजन्मे बच्चे का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ये हर साल कब मनाया जाता है? तो ये हर साल मनाया जाता है 25 मार्च को मनाया जाता है। अजन्मे बच्चे मतलब जो बच्चा पैदा नहीं लिया हो उनके लिए ये दिवस मनाया जाता है और ये 25 मार्च को हर साल मनाया जाता है। अब ये क्यों मनाया जाता है, मतलब किसके उपलक्ष्य में मनाया जाता है? तो यह दिन स्वर्गीय पोप जिनका नाम है जॉन पॉल द्वितीय से जुड़ा है, जिन्होंने गर्भपात को चिकित्सा प्रक्रिया का विरोध किया था। मतलब गर्भ मतलब गर्भ में ही देख के बच्चों को मतलब मार देना, अगर कोई लड़की है तो उसको मार देना, लड़की को जन्म ना होने देना, तो ये उनको विरोध किए थे। तो उसी के उपलक्ष्य में ये मनाया जाता है अजन्मे बच्चे का अंतर्राष्ट्रीय दिवस और ये 25 मार्च को मनाया जाता है। अब 2023 की थीम क्या रखी गई है, तो ये है the dignity and value of children yet to be born, ये है 2023 की थीम रखी गई है। अब नेक्स्ट जानते हैं डिल्मा रोसेफ को ब्रिक्स बैंक का नया अध्यक्ष ये चुना गया है। ये याद रखें कि ब्रिक्स बैंक का नया अध्यक्ष किसको चुना गया है, तो ये है डिल्मा रोसेफ को चुना गया है। नेक्स्ट है दुनिया में सबसे ज़्यादा महिला पायलट ये भारत में है, ऐसा डीजीसीए का एक रिपोर्ट ये जारी किया गया है। इसमें ये कहा गया है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा महिला पायलट भारत में है। और ये डीजीसीए का फुल फॉर्म क्या होता है, ये होता है director general of civil aviation, इसका फुल फॉर्म होता है। अब डीजीसीए को जान लेते हैं कि इसको बनाया कब गया था और ये इसका मुख्यालय कहाँ कहाँ पर सिचुएटेड है। तो ये है नगर विमानन महानिदेशालय, जिसका इंग्लिश फॉर्म होता है director general of civil aviation. ये भारत में नगर विमानन को विनियमित करने के लिए भारत सरकार का एक वैधानिक निकाय है और यह विमान अधिनियम 2000 के तहत एक वैधानिक निकाय बनाया गया था इसको। ये याद रखें कि विमान अधिनियम 2000 के तहत इसको बनाया गया है। इसका मुख्यालय जो है ये नई दिल्ली में सिचुएटेड है और इसके अभी प्रेजेंट के महानिदेशक कौन है, तो ये है विक्रम देव दत्त डीजीसीए के महानिदेशक हैं। तो इतनी सारी चीज़ें याद रखें डीजीसीए से रिलेटेड। अब नेक्स्ट जानते हैं एनडीटीवी के गैर कार्यकारी अध्यक्ष ये चुना गया है, तो ये किनको बनाया गया है? ये बनाया गया यूके सिन्हा जी को बनाया गया है एनडीटीवी के गैर कार्यकारी अध्यक्ष। अब नागालैंड क्यों न्यूज़ में है? ये है नागालैंड के मुख्यमंत्री जिनका नाम है नेफ्यू रियो, इनके द्वारा ये बजट पेश किया गया ये 2023-24 के लिए। तब नागालैंड को जान लेते हैं कि नागालैंड कहाँ पर सिचुएटेड है वगैरह वगैरह, इसकी स्थापना कब की गई थी, ये सभी। तो ये नागालैंड भारत के पूर्व उत्तर पूर्वी क्षेत्र का एक स्थलरुद्ध राज्य है, मतलब लैंडलॉक्ड राज्य है। यह अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर और म्यांमार के साथ ये मतलब घिरा हुआ ये नागालैंड है। ये जान लें कि असम है, है अरुणाचल प्रदेश है, मणिपुर है और म्यांमार है। नेक्स्ट है, एक दिसंबर उन्नीस को नागालैंड भारत का सोलहवां राज्य ये बना था, एक दिसंबर उन्नीस को। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो ये 30 नवंबर उन्नीस में की गई थी इसकी स्थापना नागालैंड की। इसकी राजधानी है कोहिमा में सिचुएटेड है और इसके मुख्यमंत्री अभी प्रेजेंट में कौन है? तो ये है नेफ्यू रियो इसके मुख्यमंत्री हैं। और नागालैंड का राष्ट्र फूल मतलब वहाँ का राजकीय फूल क्या है? तो ये है रोडोडेंड्रोन आर्बोरियम इसका राजकीय फूल है। और इसमें टोटल सोलह जिले हैं। राज्यपाल है ला गणेशन अय्यर, ये है नागालैंड के राज्यपाल। तो इतनी सारी चीज़ें रिलेटेड हैं जो नागालैंड से काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अब नेक्स्ट करंट अफेयर में क्या है उसे जान लेते हैं। तो ये होंडुरस से रिलेटेड है, मतलब होंडुरस एक देश है जो कि मध्य अमेरिका में ये सिचुएटेड है। और ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि ताइवान से ये अपना संबंध मतलब हटा लिया है और अब ये चीन के साथ अपना संबंध मतलब डिप्लोमेटिक रिलेशन ये स्थापित कर रहा है। तो ये होंडुरस के बारे में जान लेते हैं, ये कहाँ पर सिचुएटेड है वगैरह वगैरह। तो ये होंडुरस जो है ये एक देश है और ये मध्य अमेरिका में स्थित एक देश है। यह उन्नीस सौ इक्यासी में स्पेन से स्वतंत्र हुआ, मतलब स्पेन यहाँ पर अपना शासन चला रहा था और ये अठारह सौ इक्यासी में ये स्वतंत्र हुआ। इसकी राजधानी कहाँ पर है? तो ये है तेगुसिगल्पा इसकी राजधानी है। और इसकी मुद्रा जो है मतलब करेंसी जो यहाँ पर यूज की जाती है वो है होंडुरन लेम्पिरा यहाँ की मुद्रा है। टोटल जनसंख्या यहाँ की कितनी है? तो ये है one point zero three crore यहाँ की टोटल जनसंख्या है। और यहाँ के राष्ट्रभाषा जो है ये स्पेनिश यहाँ पर बोली जाती है। राष्ट्रपति है सियोमारा कास्त्र यहाँ के राष्ट्रपति हैं, होंडुरस के राष्ट्रपति।
तो इतनी सारी चीज़ें हैं जो होंडुरस से रिलेटेड है। अब नेक्स्ट जानते हैं गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा गुफाओं तक तैरने वाले पहले व्यक्ति, तो ये कौन बने हैं? तो ये बने हैं कृष्ण प्रकाश, ये बने हैं जो कि गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा की गुफाओं तक ये तैर कर ये पार किए हैं। और ये इन्होंने पाँच घंटे छब्बीस मिनट में ये टोटल सोलह पॉइंट ट्वेंटी किलोमीटर की यात्रा ये पूरी की गई है इनके द्वारा। और ये किसके तहत किए हैं, मतलब किस अभियान के तहत किए हैं, तो ये है डाउनिंग प्रिवेंशन अवेयरनेस, ये एक अभियान चलाया गया था जिसमें इन, इन, इनके द्वारा पार्टिसिपेट किया गया था और ये इन्होंने एक इतिहास रच दिया है। अब नेक्स्ट जानते हैं कैप्टिव रोजगार योजना, तो ये किनके द्वारा शुरू किया गया है? ये केंद्रीय मंत्री जिनका नाम है गिरिराज सिंह के द्वारा ये कैप्टिव रोजगार योजना की शुरुआत की गई है। अब नेक्स्ट जानते हैं नेक्स्ट करंट अफेयर में क्या है, तो ये है ब्रिक्स बैंक का नया अध्यक्ष ये चुना गया है। तो ये किनको चुना गया है? ये डिल्मा रोसेफ ये हैं जिनको ये चुना गया है ब्रिक्स बैंक के नया अध्यक्ष के रूप में। और पहले कौन थे? तो ये मार्कस ट्राइजो ये पहले थे ब्रिक्स बैंक के अध्यक्ष। अब इनको हटा के ये डिल्मा रोसेफ या फिर इनका कार्यकाल ख़त्म हो गया होगा तो उसके जगह पे अब डिल्मा रोसेफ जी ये बने हैं अध्यक्ष। नेक्स्ट जानते हैं तीस मार्च के इतिहास मतलब क्या हुआ था तीस तीस मार्च के दिन इतिहास में, वो जान लेते हैं। तो इस सिखों के दसवें गुरु जिनका नाम है गुरु गोविंद सिंह ने 30 मार्च 1699 में खालसा पंथ की ये स्थापना इनके द्वारा की गई है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है बार बार एग्जामों में कि खालसा पंथ की स्थापना किनके द्वारा की गई थी, तो ये गुरु गोविंद सिंह के द्वारा की गई थी और ये किया गया था 30 मार्च उन्नीस सोलह सौ निन्यानवे में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट जानते हैं महात्मा गांधी ने 1919 में रोलेट एक्ट के खिलाफ प्रतिरोध की घोषणा की थी और ये कब किया गया था? ये भी 30 मार्च 1919 में किया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा। नेक्स्ट है 30 मार्च उन्नीस सौ बानवे को सत्यजीत रे ने मानद ऑस्कर पुरस्कार इनको दिया गया था सत्यजीत रे को, और ये मिला था 30 मार्च उन्नीस सौ बानवे को इनको दिया गया था। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि 30 मार्च के दिन घटित चीज़ें हैं और काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अब नेक्स्ट जानते हैं कि 31 मार्च के इतिहास में क्या हुआ था। तब ये है प्रार्थना समाज की स्थापना, ये 31 मार्च अठारह में मुंबई में की गई थी और ये रनाडे, भंडारकर और अन्य लोगों के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। तो ये याद रखें कि प्रार्थना समाज की स्थापना कब की गई थी, ये 31 मार्च अठारह में इसकी स्थापना की गई थी।
अब नेक्स्ट जानते हैं कि 1913 में क्या हुआ था 31 मार्च के दिन। तो ये 31 मार्च 1913 में सर जॉर्ज सिडनहेम क्लर्क द्वारा गेटवे ऑफ इंडिया की आधारशिला ये रखी गई थी और ये तीस इकतीस मार्च 1913 में की गई थी। नेक्स्ट है 31 मार्च उन्नीस सौ उनसठ में दलाई लामा चीन से भाग गए और उन्हें भारत में राजनीतिक शरण ये दी गई थी। तो ये है 31 मार्च उन्नीस सौ उनसठ में ही ये भागा गया था दलाई लामा के द्वारा, क्योंकि चीन में प्रेशर इनको पकड़ने के लिए और वगैरह वगैरह। ये एक धार्मिक नेता हैं दलाई लामा जी। नेक्स्ट है 31 मार्च 1990 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के मरणोपरांत में भारत का सर्वोच्च पुरस्कार भारत रत्न इनको दिया गया था और ये दिया गया था 31 मार्च 1990 में दिया गया था। तो ये सभी चीज़ें हैं जो कि 31 मार्च से रिलेटेड हैं, जो इतिहास में घटित हुए हैं और ये काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं पासपोर्ट इंडेक्स 2023 ये जारी किया गया है। तब इसमें कौन-कौन से देश का कितना कितना रैंक आया हुआ उन सभी चीज़ों को जान लेते हैं। तो हमारे देश भारत का ये जो पिछले बार से छठे पायदान नीचे खिसक कर इस बार की जो रैंकिंग है ये एक सौ चौवालीसवें स्थान पर ये हमारा देश भारत है, जो पासपोर्ट इंडेक्स 2023 ये जारी किया गया है। तो ये बस याद रखें कि 2023 में पासपोर्ट इंडेक्स में हमारा देश भारत कितने नंबर पे है, तो ये चौवालीसवें नंबर पे है। अब नेक्स्ट है 2022 में ये एक सौ निन्यानवे देशों में 138 रैंक ये हासिल किया गया था हमारे देश के द्वारा और ये 2023 में एक सौ चौवालीसवें स्थान पर है। अब ये रैंकिंग जो है ये संयुक्त अरब अमीरात में, मतलब संयुक्त अरब अमीरात जो है जिन जो जिसको शॉर्ट फॉर्म में यूएई बोला जाता है, इस रैंकिंग में इनके द्वारा ये प्रथम स्थान हासिल किया गया है। और सेकंड में है स्वीडन, थर्ड में है जर्मनी और फोर्थ में फिनलैंड है। तो ये सभी देश भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको जानना कि प्रथम स्थान किस देश का रहा है, तो ये है संयुक्त अरब अमीरात का रहा है पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में, और दूसरा स्वीडन, तीसरा जर्मनी, चौथा फिनलैंड का। अब नेक्स्ट जानते हैं संयुक्त अरब अमीरात के उपराष्ट्रपति ये बनाए गए हैं, तो ये कौन बने हैं? ये हैं शेख मंसूर बिन जायद अल नाहयान, ये बने हैं संयुक्त अरब अमीरात के उपराष्ट्रपति। और संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति जिनका नाम है शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान ने उपराष्ट्रपति के रूप में इनको नियुक्त किया है। और वर्तमान में जो वहाँ के उपराष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम भी उपराष्ट्रपति बने रहेंगे। मतलब टोटल दो उपराष्ट्रपति संयुक्त अरब अमीरात के बन चुके हैं। तो ये दोनों का नाम याद रखें।
अब नेक्स्ट जानते हैं, एक्सिस सिक्योरिटीज़ के एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। तो ये किनको नियुक्त किया गया है? ये है प्रणव हरिदास जी को बनाया गया है एक्सिस सिक्योरिटीज़ के एमडी और सीईओ। राजस्थान की स्थापना दिवस ये 30 मार्च को ये मनाई गई, मतलब 30 मार्च के दिन ही राजस्थान को मतलब एक नया राज्य बनाया गया था। अब इससे रिलेटेड जान लेते हैं। इसी दिन मतलब 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास में चार राज्य अर्थात जोधपुर, जयपुर, बीकानेर और जैसलमेर को संयुक्त राज्य मिला के राजस्थान में मतलब शामिल हो गए थे और इस क्षेत्र के बृहत राजस्थान के रूप में ये जाना जाने लगा। ये चारों को मिला के ये राजस्थान बना था। राजस्थान देश का जो है सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल के हिसाब से और इसका जो कुल क्षेत्रफल है यह है तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर इसका कुल क्षेत्रफल है और ये हमारे देश का सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से। अब नेक्स्ट जानते हैं, यूरोपीय जीआई टैग ये दिया गया, तो ये किसको दिया गया? ये दिया गया हिमाचल प्रदेश की जो कांगड़ा चाय है इसको दिया गया है यूरोपीय जीआई टैग। अब इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा ये है कि इस टैग के कारण यूरोपीय बाज़ार में प्रवेश करने का इनको अवसर मिलेगा। और कांगड़ा चाय को ही 2005 में भारतीय जीआई टैग ये दिया गया था। अब इसको यूरोपीय जीआई टैग प्राप्त हुआ है। तो ये सभी चीज़ें याद रखें। ऐसा क्वेश्चन बन सकता है कि कांगड़ा चाय किस राज्य से रिलेटेड है, तो ये हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड है और ये क्योंकि न्यूज़ में भी है। अब नेक्स्ट जानते हैं, टाटा पावर के सीईओ और एमडी नियुक्त किए गए हैं, तो ये किनको नियुक्त किया गया है? ये प्रवीण सिन्हा जी को नियुक्त किया गया है टाटा पावर के सीईओ और एमडी के रूप में। ये Tata power company limited Mumbai, Maharashtra, Bharat में स्थित एक भारतीय विद्युत उपयोगिता कंपनी है और टाटा समूह का ये एक हिस्सा है टाटा पावर। तो इतनी सारी चीज़ें याद रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं मलेशिया के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि भारत और मलेशिया ने भारतीय रुपये में व्यापार करने की ये घोषणा कर दी है। क्योंकि सॉरी अब ये दोनों देश जो हैं ये डॉलर का यूज़ नहीं करेंगे, ये आपसी हमारा रुपया जो भारत का रुपया है इसका यूज़ किया जाएगा व्यापार करने के लिए, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। हम लोग ज़्यादा डिपेंडेंट होते हैं इंटरनेशनल मार्केटिंग के लिए, डॉलर से डिपेंडेंट होते हैं, जो कि अब ये डॉलर का यहाँ पर यूज़ नहीं किया जाएगा। तब मलेशिया के बारे में जान लेते हैं। ये देश, इस देश को 31 अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन को आज़ादी मिली थी मलेशिया को, और इसकी राजधानी जो है ये कुआलालंपुर है। इसकी टोटल जनसंख्या है 3.36 करोड़ है। आधिकारिक भाषा जो है यहाँ पर ये मलय है और यहाँ के सम्राट जो हैं ये अब्दुल्ला हैं और प्रधानमंत्री जो हैं अनवर इब्राहिम मलेशिया के प्रधानमंत्री हैं। तो ये काफ़ी सारी चीज़ें याद रखें क्योंकि न्यूज़ में ये है मलेशिया। अब नेक्स्ट जानते हैं, तेरहवीं अखिल भारतीय पुलिस कमांडो की ये प्रतियोगिता करवाई गई थी। अब इसमें कौन जीता है? तो ये जीते हैं आईटीबीपी, जिसको भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस बोला जाता है, that means Indo Tibet border police बोला जाता है। इनके द्वारा ये जीता गया तेरहवीं अखिल भारतीय पुलिस कमांडो। ये आपस में मतलब ये खेला आयोजन करवाया जाता है जिसमें ये सीआरपीएफ और राज्य के पुलिस बलों के 24 शीर्ष कमांडो टीमों ने भाग लिया था इसमें। और इसका जो आयोजन जो है ये राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड that means NSG के द्वारा ये आयोजित करवाया गया था। और इसमें जो जीता है ये आईटीबीपी के द्वारा ये जीत हासिल की गई है। तो ये चीज़ें याद रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं आईटीबीपी के बारे में जान लेते हैं, जिसको बोलते हैं भारत तिब्बत सीमा police, that means Indo Tibet border police. और ये जो है तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र के साथ जुड़ी सीमाओं पर तैनात भारत का एक सीमा गश्ती है। मतलब जो चीन के इलाकों, जो तिब्बत का इलाका है और भारत का इलाका है, उस बॉर्डर इलाके में इस बल को तैनात किया जाता है। यह उन्नीस सौ बासठ में चीन भारत युद्ध के बाद उन्नीस सौ बासठ में स्थापित सात केंद्र सशस्त्र पुलिस बलों में से ये एक है। जब भारत और चीन का युद्ध हुआ था उन्नीस सौ बासठ में, उसी टाइम इसको स्थापित किया गया था। बलवीर सिंह आईटीबीपी के पहले प्रमुख थे। इनका नाम याद रखें कि बलवीर सिंह जो हैं ये आईटीबीपी के पहले प्रमुख थे। और इसका आदर्श वाक्य क्या है आईटीबीपी का? ये है वीरता, दृढ़ता और प्रतिबद्धता इसका आदर्श वाक्य है। इसका मुख्यालय जो है ये नई दिल्ली में सिचुएटेड है और इसके महानिदेशक हैं ये अनिल दयाल सिंह, इसके अभी प्रेजेंट के महानिदेशक हैं। तो इतनी सारी चीज़ें याद रखें आईटीबीपी से रिलेटेड। अब नेक्स्ट जानते हैं आरबीआई का स्थापना दिवस ये कब है? तो ये एक अप्रैल को ये मनाया गया आरबीआई का स्थापना दिवस और इसको स्थापित किया गया था एक अप्रैल 1935 में इसकी स्थापना की गई थी आरबीआई की। और ये मतलब जब प्रथम विश्व युद्ध हो रहा था उसके बाद इसकी स्थापना की गई थी। और ये प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक चला था? ये 28 जुलाई 1914 से लेके 11 नवंबर 1918 तक ये फर्स्ट वर्ल्ड वार ये चला था। और इसके बाद आर्थिक परेशानियों से लड़ने के लिए इसकी स्थापना की गई थी एक अप्रैल 1935 को। नेक्स्ट जानते हैं 1926 में हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिशों के आधार पर बैंक की ये स्थापना की गई थी आरबीआई की। एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कर दिया था, गया था, मतलब नेशनलाइजेशन कर दिया गया था। और ये हमारे देश के बैंकों का बैंक है, मतलब आरबीआई ही सारे बैंकों को कंट्रोल में रखता है और जो repo rate, reverse repo rate वगैरह वगैरह ये डिसाइड किया जाता है आरबीआई के द्वारा ही डिसाइड किया जाता है। अब आरबीआई का अभी राज्यपाल दैट मीन्स गवर्नर अभी कौन है? तो ये शक्तिकांत दास हैं अभी प्रेजेंट में, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर। अब नेक्स्ट जानते हैं उड़ीसा दिवस या फिर उत्कल दिवस ये मनाया गया। ये तो ये मनाया गया एक अप्रैल को मनाया गया उड़ीसा दिवस, या फिर इसको बोलते हैं उत्कल दिवस, दोनों इस नाम से ये जाना जाता है, उड़ीसा दिवस या फिर उत्कल दिवस। तो ये एक अप्रैल 1936 को उड़ीसा राज्य का गठन ये किया गया था। ये कब राज्य बना था? ये एक अप्रैल 1936 को उड़ीसा का गठन किया गया था। अब उड़ीसा में जो है राज्य में जगन्नाथपुरी मंदिर, कोणार्क का सूर्य मंदिर जैसे प्राचीन मंदिर ये सिचुएटेड है और ये उड़ीसा में ही है। 2023 में एक अप्रैल को उड़ीसा अपना ये अट्ठासीवां स्थापना दिवस ये मना रहा है और ये 2023 का है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि 2023 में उड़ीसा अपना कईवां स्थापना दिवस मना रहा है, तो इसमें अट्ठासीवां अपना दिवस स्थापना दिवस ये मनाया जा रहा है उड़ीसा के द्वारा। तो इतनी सारी चीज़ें याद रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं ओरिएंट इलेक्ट्रिक के एमडी और सीईओ बनाए गए हैं, तो ये कौन बने हैं? राजन गुप्ता को बनाया गया है ओरिएंट इलेक्ट्रिक के एमडी और सीईओ। और पहले कौन थे? तो ये राकेश खन्ना थे पहले एमडी और सीईओ। अब नेक्स्ट जानते हैं लास्ट वीक के Current Affairs को एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो ये है एटी वासुदेवन नायर, जिनको केरल के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से ये सम्मानित किया गया है। अश्नीर ग्रोवर जी जो हैं ये क्रिकेट फैंटेसी स्पोर्ट्स ऐप जिसका नाम है क्रिक पे ये लॉन्च किया गया है इनके द्वारा। नेक्स्ट है केंद्रीय मंत्री जिनका नाम है सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा ये लॉन्च किया गया है डिजिटल प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है सागर मंथन। तो ये सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा ये कॉल बिफोर you dig ये ऐप लॉन्च किया गया है। और नेक्स्ट अजन्मे बच्चे के अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये 25 मार्च ये तो आज ही डिस्कस कर दिए हैं। नेक्स्ट है असम राइफल ने एक सौ अट्ठासीवां स्थापना दिवस इस साल मनाया है 2023 में। तो ये है लास्ट वीक के Current Affairs. जो जो लास्ट वीक के Current Affairs नहीं देखे हैं वो जाके देख लें, प्लेलिस्ट में बना हुआ है। अब नेक्स्ट जानते हैं इंपॉर्टेंट डेज से रिलेटेड। तो ये विश्व मौसम विज्ञान दिवस ये प्रत्येक साल 23 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट विश्व जल दिवस ये 22 मार्च को मनाया जाता है और ये बिहार दिवस ये भी 22 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस ये 21 मार्च को ये मनाया जाता है प्रत्येक साल। हालांकि ये सभी से रिलेटेड मैंने पिछले सप्ताह में मैंने डिस्कस कर दिया हूँ, तो वो एक बार देख लें ताकि आपको इसकी थीम वगैरह भी आपको अच्छे से याद हो। नेक्स्ट अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस ये 21 मार्च को मनाया जाता है। वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे ये 20 मार्च को प्रत्येक साल मनाया जाता है। विश्व क्षय रोग दिवस जिसको टीबी बोलते हैं ये 24 मार्च को मनाया जाता है। और शहीद दिवस जो है ये 23 मार्च को प्रत्येक साल ये मनाया जाता है। तो ये सभी जो डे हैं ये काफ़ी इम्पोर्टेंट डेज हैं, तो इसे याद रखें।
तो ये था दोस्तों इस सप्ताह का Current Affairs, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चीज़ें आए हुए थे। तो thank you for watching this video. Video को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों से शेयर ज़रूर करें। और जो लोग indian_gs में नए हैं, जो लोग Subscribe नहीं किए हुए हैं, वो Subscribe करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको इसी तरह रेगुलर अपडेट मिलती रहे प्रत्येक सप्ताह और देखते रहें। डेली डेली currentaffairs से के लफड़ा से बचें और सप्ताह में एक बार ही देखें और इसे ही रिवाइज करते रहें ताकि आपको ज़्यादा current affairs का लोड नहीं लेना पड़े। और इससे ज़्यादा क्वेश्चन तो पूछे नहीं जाते हैं, लेकिन पूछे जाते हैं। तो Thank you दोस्तों।